भूत रहता है, ठीक माना जाता है कि इसमें भूत रहता है बहुत सारे। So what's the family, welcome back to a new video. और आज का जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग Buxar के बहुत ही ज़्यादा ऐतिहासिक जगह पे जाने वाले हैं, जो है रानी का कुआं। अब इसका कुआं का वो खासियत बता देता हूँ, क्या इस कुआं का खासियत है। इस कुआं का ये खासियत है कि जो लोग कुएं के अंदर रहेंगे वो कुएं से बाहर तो देख सकते हैं, जो लेकिन जो लोग कुएं के बाहर हैं, जो अपने कुआं के अंदर देखना चाहते हैं वो नहीं देख सकते। सोचो कितना मतलब इस पहले का कुआं है, लग रहा है सौ साल डेढ़ सौ साल के पहले का कुआं है ये। ये राजा भोज के टाइम का कुआं है, ठीक। और मतलब अभी बहुत ज़्यादा टाइम हो गया, मेरे को अच्छे से उसका नॉलेज नहीं है कितना टाइम हुआ है, लेकिन उस टाइम का इंजीनियर कितने मतलब दिमाग वाले हुए होंगे कि ऐसा कुछ थिंग लाए है वो। तो आइए आपको मिलाते हैं अपने मेरे कुछ जो साथी जाने वाले हैं मेरे साथ, और साथ ही साथ मेरे कुछ चूतिया दोस्त से। चल चल चलो। So let's show our friend, he is our friend Bittu, और साथ ही साथ हम लोग के साथ है पाठक जी ब्लॉगर here.
हाँ। हाय। तो फ्रेंड्स आप लोग जाइए और प्रशांत भाई को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत बढ़िया कंटेंट बनाते हैं। और
अरे कहना क्या चाहते हो?
और अभी ये जाने वाले हैं रानी कुआं दिखाने के लिए। तो फ्रेंड्स चलते हैं रानी कुआं को दिखाते हैं वहाँ पर।
तो वहाँ पे जाने वाले हैं, तो अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को लाइक भी कर लो। तो इस वीडियो का ओनली एम रखते हैं ट्वेंटी लाइक्स। बहुत ही ज़्यादा मेरे लिए तो कम है भाई, मेरे लिए क्या कम है, वो वीडियो के लिए भी कम है। कंटेंट तो काफ़ी अच्छा मैं प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, बट आपका रिस्पॉन्स भी अच्छा होना चाहिए। तो I will do my best on this video also. तो आप लोग वीडियो को आप लोग आगे वॉच कीजिए और फिर लोग चलते हैं। सो लेट्स मूव आउट है, वहाँ पे आ चुके हैं और आप देख सकते हो मेरे पीछे जस्ट वो कुआँ है। ये है वो कुआँ जहाँ पे रानी, जो राजा भोज की वाइफ थी, वो यहाँ पे अपनी सखिया के साथ या जो भी आप बोल सकते हो उनके साथ यहाँ पे नहाने आती थी, ठीक। और ये कुआं का मैंने जैसा खासियत बताया कि जो बाहर के इंसान होते हैं, मतलब जो बाहर के आदमी होंगे, जो अगर कुआं के अंदर देखना चाहेंगे तो वो नहीं देख सकते। लेकिन अगर हम अगर उस कुएं के अंदर हैं और हम आपको मैं किसी इंसान को देखना चाहें जो बाहर खड़ा है कुआं का, तो हम देख सकते हैं उसे। तो उस टाइम का इतना बड़ा भी मतलब ये बहुत ही बड़ा टेक्नोलॉजी हम बोल सकते हैं इसको, जिस और माइंडसेट बोल सकते हैं उस इंजीनियर का जिसने इसको बनाया है। और ये है, हमको लगता है कि जो रानी राजा आते होंगे यहाँ पे नहाने वहाने के लिए, जो भी कैसे भी, तो उनके लिए रहने वहने का होगा। अभी तो बिल्कुल मेंटेनेंस नहीं है इसका, हो जाएगा I hope so. अगर Buxar में आप लोग वीडियो को थोड़ा सा भी वायरल करते हो तो शायद ये एक अच्छे इंसान के पास ये वीडियो पहुंच पाए और वो इसका कुछ मेंटेनेंस करवा पाए। तो अभी आ, अंदर भी उसके चलेंगे और आपको उसको अंदर का दिखाते हैं क्या वहाँ का सीन है। सो लेट्स मूव आउट. और बात बता देता हूँ आपको इस कुएँ के बारे में। इसे माना जाता है, Buxar के लोग इसे कुछ ऐसा अफवाह फैला दिए हैं कि इसमें भूत रहता है।
ठीक, माना जाता है कि इसमें भूत रहता है, बहुत सारे लोग ऐसा अफवाह उड़ा चुके हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने आके देखा यहाँ पे, और यहाँ के लोग भी बोलते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, बस ये अफवाह उड़ाया गया है। तो आप यहाँ पे ज़रूर विजिट कर सकते हो। तो आइए दिखाते हैं।
ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, नहीं।
तो इसके अंदर आने के बाद कुछ ऐसा व्यू है और आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक लग रहा है यार। मुझे बिल्कुल सेफ तो नहीं लग रहा है ये बात भाई यार। और अब गेट के बाहर देखो कैसा है यहाँ पे। गेट के बाहर इसको बंद कर दिया गया है और ये है पूरा खंडहर टाइप का बन चुका है, इसे हम लोग बोल सकते हैं। और इस साइड से आते हैं अगर हम लोग तो इधर भी है, और इस साइड भी छोटा सा एक पार्ट है इसका। अभी तो यहाँ पे ईटा वीटा गिर गया है, पता नहीं क्या सा कुछ काम चल रहा है, पता नहीं क्या है, फिर उसके बाद अच्छे से नॉलेज नहीं है। और इसके जस्ट बगल में है गंगा नदी, आप देख सकते हो कैसा फ्लो कर रहा है। और अभी तक तो इसके अंदर का यही दिखा दिखा पाता हूँ मैं, मतलब दिखा पा रहा हूँ कि ये पूरा खंडहर टाइप का है, जैसा मैंने बोला आपको। और आप देख सकते हो इसका सीन कैसा है भाई, कैसे ऐसा खंडहर है। अंदर मैं जा नहीं पाऊँगा, सॉरी फॉर that, क्योंकि यहाँ पे गेट बंद कर दिया गया है, पता नहीं किस रीज़न से गेट बंद कर दिया गया है, लेकिन बंद कर दिया गया है। तो आइए हम लोग आगे चलते हैं और इसके बारे में और भी बहुत कुछ जानते हैं। सो गाइस, आपने देखा कैसा है खंडहर वो, और खंडहर के बाद हम लोग अभी आने वाले हैं, थोड़ा सा आगे उसे चले गए हैं रानी के लिए, थोड़ा सा उस रोड से थोड़ा सा आगे आ गए हैं। और ये भी उसी का एक पार्ट है छोटा सा, ये जो थोड़ा सा उससे थोड़ा सा आगे है, और ये भी पूरा खंडहर टाइप का ही है। आप देख सकते हो पूरा ज़्यादा ही खंडहर टाइप का ही है। और इधर एक मंदिर है जिसको हम लोग दिखाने आए हैं और एक्सप्लोर कर रहे हैं उस मंदिर को। तो अंदर चल, सॉरी नीचे चलते हैं। काफ़ी ज़्यादा यहाँ का दिक्कत वाला है, मतलब यहाँ सीढ़ी है जो काफ़ी उसका मेंटेनेंस नहीं है। तो आइए थोड़ा सा उस मंदिर के पास चलते हैं और आपको उसका व्यू दिखाते हैं। सो गाइज़, ये है वो मंदिर, आप देख सकते हो। यहाँ पे एक हनुमान जी का भी लगाया गया है एक छोटा सा, पर उस टाइम पे ये शायद नहीं होगा मेरे को लग रहा है ऐसा। और ये है एक बहुत ही ज़्यादा छोटा मंदिर जो है गंगा नदी के जस्ट एकदम सामने, आप इसको देख पा रहे होंगे। और गंगा नदी आप देख पा रहे हो कितना इसके नज़दीक है। और ये है वो सीढ़ी जिससे हम लोग अभी नीचे उतरे हैं, सॉरी नीचे आए हैं। और सीढ़ी का आप कंडीशन देख पा रहे हो कैसा है। सो गाइस, यही है वो मंदिर आप देख पा रहे हो जो मेरे पीछे। और वहाँ पे है अपना दोस्त बिट्टू जो अभी नीचे आ रहा है। और काफ़ी ज़्यादा यहाँ मेंटेनेंस की ज़रूरत है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सुंदर लगा भाई आके। आप भी एक बार आने का कोशिश करो, ठीक। तो अभी आप लोग बने रहो वीडियो में और आगे देखते हैं इसके आगे। जो हमारे साथ आया उसका एक्सपीरियंस कैसा है बिट्टू, बोलते भाई कैसा लगा?
तो भाई जगह तो बहुत अच्छा है लेकिन मेंटेनेंस नहीं है।
हाँ, इस हाँ हाँ भाई,
मेंटेनेंस होता ना तो और अच्छा लगता ये। और पास ही में एमबी कॉलेज है, इससे और बढ़िया है ये जगह आने के लिए।
हाँ और हाँ, और बगल में इसके एमबी कॉलेज है, लोकेशन आपको पता बता ही दिया बिट्टू। और जस्ट के पीछे नाथ बाबा मंदिर है, उसी साइड से एक रोड आता है। आप किसी भी पूछोगे रानी का किला कहाँ पे है तो आप यहाँ पे लोकेशन पे आप आराम से पहुंच सकते हो, क्योंकि बहुत लोग बक्सर के लोग नहीं जानते कि रानी का किला कहाँ पे है। तो बता देता हूँ, नाथ बाबा से थोड़ा सा आगे आओगे तो ये रानी का आपको किला दिख जाएगा और इसके उधर साइड एम बी कॉलेज भी है। तो आप लोगों को बताया, मैंने पूरा एक्सप्लोर किया कि यही है रानी का किला। और एक और बात बता देता हूँ आपको, अगर आप लोग सोच रहे हो कि गंगा नदी यहाँ तक पूरा आ गया है, रानी का किला पूरा, सॉरी rani ka kuan पूरा डूब गया है, तो ऐसा नहीं है। जब ये गर्मी का टाइम आता है तो ये पूरा पानी उस साइड चला जाता है, थोड़ा सा पानी अभी फ्लो ज़्यादा है बाढ़ की वजह से, तो उस साइड चला जाता है, तो ये रानी का किला पूरा देखने में और सुंदर लगता है और काफ़ी पुराना ऐतिहासिक जगह है। कृपया करके आप लोग इसको मेंटेन मेंटेनेंस में भी थोड़ा सा हेल्प करो हम लोगों का। हम लोग भी कोशिश करेंगे कि जहाँ से जहाँ वीडियो पहुँचा सके पहुँचाएंगे। और इस ब्लॉग को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने भाइयों तक बॉडी ब्लॉग पहुँच पाए जो बक्सर के हैं, और इस वीडियो को एक अच्छे इंसान के पास पहुँच पाए जैसे मैंने बोला, और वो इसका मेंटेनेंस करवा पाए। तो मिलते हैं इससे भी एक अच्छे ब्लॉग के साथ अगली बार, तब तक के लिए love you guys, bye bye.